अस्सलाम वालेकुम गाईज आज मैं उन हिंदू भाईयों को चैलेंज देता हूँ और समीर के अनभक्तों को भी चैलेंज है मेरा जो लोग समीर की विक्टरी क्लेम कर रहे थे वो लोग ये पूरी वीडियो देखें और इमानदारी से बताएं समीर कौन से पॉइंट पर वि वोड़ी तरह वो हार जाता है समीर अपने उसूल कहां से ला रहा था इसकी ख़बर तो उसके पीछे बैठे क्रिस्चेंस को भी नी थी वह भी बिचारे कन्फ्यूज हो रहे होंगे कि यह क्या वोल रहा है और अगर किसी हिंदू भाई को लगता है कि समीर बिल्कुल करेक् माफी मांगूंगा खैर तो सिदार्थ कितना कन्फ्यूज था इसको आप ऐसे देखें कि वो थोड़ी देर पहले कुछ कहता था फिर उससे मुकर जाता था क्लिप हमने तो छोह वो हो एअने चु रहे हमने कि यौ किसख धा शबः कर दी मैंने से नहीं कर सकता इसको इसको कि शाभित कर दी ज Seit तो allowing बाल होगी बास सिर्फ यही नहीं है समीर उसूलों से इतना कच्छा था कि स्टार्टिंग में उसने एक उसूल बनाया कि मैं कुरान को मानूंगा आपका अल्ला कुरान के अंदर बताता है एक नभी होने के तालुक से मैं उसी पर आपके रसूल जाते हैं तो मैं उनको नहीं मानूंगा फिर जब समीर के सो कॉल्ड एविडेंस के खिलाफ अगर कोई आयत जाती तो वो कह देता कि यह आयत को मैं नहीं मानूंगा क्यूंकि यह तो उमर रजी अनू के डर की वज़े से नाजिल हुई थी और यह हुआ था और वो हुआ था क्लिप सुने जैसे के मैंने आपको भी बताया है कि ये आयत बहुत बात में नाजिल हूई है जिसके बात कर रहे हैं और वो भी उमर के इसरार पर बहुत से ऐसा आयते हैं कुरान के अधर जो उमर के डर की वजह से नाजिल हूई है अल्ला के रसूल इसको नाजिल नाहीं चाथे 것 traject I mean seriously फिर तुमने स्टार्टिंग में ये उसूल क्यों बनाया था कि मैं कुरान को मानूंगा और फिर कुरान ही की आयतों को रिजेक्ट कर रहे हो जो आयते तुम्हारे प्रोपागेंडा के खिलाफ हैं और अभी हम ये भी थाबित करेंगे फिर के तालुक से मैं आपको बता दू ये अधिस जनाब सही नहीं है क्योंकि ये अख़वार अहद है और इसका एक ही नेरेटर है और वो ये खुद नहीं जानता था कि वो जिस हदीस को दिखा रहा था वो हदीस खुद खबरे वाहिद थी नया टॉपिक अभी खबरे वाहिद वाला ला रहे है खबरे आहद वाला तो आपने जो हदीस बता है वो भी खबरे वाहिद है बाइद वे खबरे वाहिद एक्सेप्टेट है हमारे नस्दीक सईसानत से हो तो और फिर जैस साब ने इसके ब्लेंडरज दिखाए और फिर खुदी कह रहा था डिबेट में हाँ मैं गलत हूँ जो यहूदियों में से था तो इसी वज़ा से मौहमद स्लासल्हिप्ट में से है समीर का दावा है तो मेरा उससे कहना है कि जो उसने ये वीडियो में कहा है वो या तो साबित करें प्रूफ दे या तो अपनी गलती एक्सेप करें अगर उसमें मैंने ऐसा क्लेम किया है जैसा कि सुनाई भी दे रहा है कि वो यहूद में से है हाँ, so I was wrong, हाँ, so I was wrong और अब समीर का बड़ा ही गजब उसूल आप लोग चेक करें उसने एक हदीश दिखाई जिसमें वो बात नहीं लिखी थी जो समीर ओरिजनली क्लेम कर रहा था, पहले सुनें आप तुना नसाई, हदीश नमबर 108-83, वेक अप इन दे श्टेट ऑ जनाबा, विदाउट है वेड्रीम, यानि कि वेड्रीम नहीं आया था, जनाबत की हालत में उठे थे, यानि कि हम रिस्ते ही की हुई थी, राइट, इसके बाद, इसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, उन नसाई, उनके लिए कुछ खाना रही, और उन्होंने खाया, फ्रम दैट, देन ये गोट अप, और फिर वे खड़े हुए, और उन्होंने नमाज पढ़ी, यानि नो पॉफमर मजू, वाया भी लपाद, वेन इसके बाद, इसके बाद, इसके बाद, यहां से अब सेकिंड ह चुरू हो रही है, यह पहली हदीस है, और यह दूसरी हदीस है, जैसा होता है न, एक साथ दो वाकिये जिकर कर दिये जाएं, तो वैसे ही नेरेटर ने एक साथ दो वाकिये जिकर कर रखे हैं इस हदीस में, जिसका सबूत जैत पटेल सहाब ने बताया, कि भाई, हदीस में दो अलग अलग वाक्य हैं जिनका सबूत है इस हदीष के Arabic text जिसमें लिखा है विद इस हदीष यानि इस हदीष के साथ तो clearly यहां दो हदीषों का जिकर है तो जैद पटेल साब ने साबित कर दिया कि भई यहां लिखा है कि रसूल अल्ला ने जनाबत की हालत में रोजा रखा तो इससे ये बात साबित होई कि जनाबत की हालत में रोजा रखा जा सकता है बस ये वाक्या एंड हो गया यहां पर और उसके बाद लिखा है विद इस हदीष यानि एक और हदीष इसके साथ आई है जहां लिखा है grilled ribs खाने से वजू नहीं तूटता तो दो information दी गई है इस हदीस में अब समीर ने इन दोनों वाक्यों को एक मान लिया वह दफना माहादल हदीस इस हदीस के साथ उन्होंने एक और हदीस बयां की अब translation में क्या हुआ कि इस हदीस के साथ एक और हदीस बयां की तो वो detail बीच की वहाँ पर translated नहीं है तो आप जैसे लोगों को अपने thoughts conjecture करने का कोई एक चीज मिल रही है लेकिन Arabic text में अगर जाते हैं तो इस हदीस के साथ ये second हदीस उन्होंने बयां की कि उमे सल्मा रदिला नहां बता रही है कि नभी सल्हासम उठते थे हालत जनाबत में without having a wet dream और फिर रोजा रखते यहां पर एक बात होगी खतम बात खतम होगे second बात और उन्होंने उन्हें बताया कि वो उन्होंने बालाया नभी सल्हासम के लिए कुछ grilled ribs उन्होंने खाया उसमें से फिर वो उठे और नमाज पढ़े और वुजूू नहीं किये यानि कि वो खाने के बाद वुजू नहीं किये यहां ये बात की दलील है कि खाने के बाद वुजू नहीं किये तो यहां पर यह समझना है कि किसी का वुजू है तो क्या खाने से गोश्ट खाने से क्या वुजू तूट जाएगा तो नहीं तूटता है उसकी दलील है उसकी दलील है क्योंकि यहां दो अलग-अलग बाते हैं और जब जैद पटेल साहब ने इसको गलत पुरूफ किया तो अब इसकी जिद्द चेक करें आप लोग मतलब इसका उसूल चेक करें आप लोग इसने कहा कि आप इसी हदीश से थाबित करो कि उन्होंने गुसल लिया था अरे यह क्या बात हुई भाई तेरा क्लेम तो इस हदीश के अरबिक टेक्स से डिस्ट्रॉई हो गया अब तू कह रहा है कि इसी हदीश से साबित कर दो उन्होंने गुसल किया था और यू क्रेजी भाई जिसका दावा होता है साबित उसको करना होता है इस हदीश में तो सतर चीजे नहीं लिखी कलको कोई कह सकता है कि रसुल अला ने जो ग्रिल्ड रिब्स काई वो हराम थी उस जानवर पे कलमा नहीं पढ़ा गया था तो कलको को ये भी कह सकता है कलको को ये इतराज करने वाला तो ये भी कह सकता है जिसका दावा होता है एविडेंस भी उसके जिम्मे होता है इस हदीस के अंदर तो 70 चीज़े नहीं लिखी ये बड़ी कॉमन सी बात है एक हदीस में पूरे वाक्या का शॉर्ट हिस्सा करके बताया गया है इसका मतलब ये नहीं होता है कि बाकी की चीज़ें होई ही नहीं थी तो भी थाबित नहीं होता है, क्यों? क्योंकि कोई चीज इन्फरमिशन जिकर नहीं है, उसका मतलब यह नहीं कि वो नहीं हुई, उसकी बहुत सारी मिसाले दी जाती है, तो इसके अंदर वहां के रुदाद बेयां किये, उसके अंदर कहीं जिकर नहीं किया, कि ग्रेट वाल समीर मेरा तुछ को चैलेंज है, इस हदीश से साबित करके रसूल ला ने गुसल नहीं किया था, मैं अपने चैनल पर वीडियो बना के माफी मांगूँगा अगर तुने साबित कर दिया थो, और हमसे सवाल मत करना के तुम लोग साबित करो, क्योंकि दावात 13 था और जैद पर टेल साब ने उसको कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय कर दिया था, मैं अपसीर बगवी के अंदर, यह आयत, वह मैं काना दिन अंजगला, इक्रमा रजिल लाह उतना अन्हूं, मुकस्म रजिल लाह उतना नो फर्माते है, कि हज़रत पयेद अना अब्दुल्ला बिन पर चाधर के दिन जो है, वो गुम हो गई थी, और जो वहां के जो जो सहाबा के उन्हों ने यह कहा कि वो वो जनाव रसुलfar ळो पर तीन हो रही है, जिसका ग्रेटली बीस, अनल बाली ने इस पो सही करा दिया है यह हदीश के अंदर साफ साफ लिखा हुआ है दा वर्स एंड नौ प्रॉफिट कुल एवर भी पोल्स तो इस ट्रस्ट वाज रिवील अबाउट रेड वालवेट वैन इट वाज पंड मिस्टिंग अन दे अफ बदर अब इसने कहा बदरी सहाबा ने रसूल ला सललौ पर चोड़ी का इल्जाम लगाया हलके बदरी सहाबा जन्नती है और वो ऐसी बात कही नहीं सकते ये बात हम सब जानते हैं लेकिन मज़े की बात ये है कि इस हदीस में जो इसने दिखाई है वो अलफाज ही नहीं है। कहीं लिखा ही नहीं हुआ कि बदरी सहाबा ने कहा, यहां लिखा है, some people said, not badri सहाबा said, बलके some, अब इसके response पर समीर बोला, missing on the day of badri, badri ही के दिन missing हुई है वो, badri ही के दिन ये बात हो रही है, तब कुछ लोगों ने कहा, some people said, prayer the messenger of Allah has taken it, तो ये जो इल्दाम लगाने वाले लोग है, ये बदर में पहुंच गए थे क्या मुनाफिक घर से अपने लड़ाई खतम होने के बाद, same day, ये पिर रसूल अल्ला अपना पूरा काफिला ले करके, same day, badri के मैजन से अपने घर पहुंच गए थे, जहां पर तवारा हो रहा था, अब इसने बोला, badri, badri के दिन का वाक्या है, उस पे भी जायद पटेल साहब दिसको डिवंग कर दिया, पहली चीज़ यहां पर यह देखिए, कि यहां पर, जो आपने कहा ना, badr के दिन की बात है, बदर के दिन यह सवाल जरा गौर से देखिए, फुकिदत यौमा बदरिन, वो मिसिंग थी, बदर के दिन, अब यहां पर यह बात नहीं कही गई है, वो उसी दिन सवाल हुआ, जरूरी नहीं है, उसी दिन हुआ, बदर के दिन सिर्फ चादर खोई थी, इसका मतलब यह नहीं है, कि उसी दिन लोगों ने इल्जाम लगाया था, और ऐसा उस हदीस में कुछ नहीं है, कि सारा काम सेम डे हुआ, उसी सारा करें, नहीं है, उसी सेम डे हमनों लोगों ने इंजाम लगाया था, कुछ नहीं है चादर कर पाया, जिसके जवाब में जायद पटेल सहाब ने एक हदीश दिखाई जिसमें लिखा था कि जिन लोगों ने रसूल अल्लाव पर इल्जाम लगा है था वो बद्री सहाबा नहीं थे बलके हिपोक्रिट्स थे यहां पर मैंने इनके अल्फाज बुलते टाम पर नोट किये बद्र के लोग बात कर रहे थे बद्र के लोग बात कर रहे थे तबरानी की हदीश लाया था मैंने उसकी बुक आपके सामने यह आपके पास हाइलाइट टेक्स्ट है तो यहां पर आप यह देख रहे हैं वलाकिन के सहाबा ने लगाया और बद्र के सहाबा की फदीलत कुरान और थाफ जा रहें कि यहां पे लिखा हुआ है मुनाफिकोन इतना तो आपको भी पढ़ने आता है अब समीर दजिदी कहने लगा कि रसूल अल्लाव को तो मुनाफिकों का इल्मी नहीं था इतनी बड़ी बोंगी इसने हमारी कुछ तुम्हारे गर्दिशों में और कुछ मदीने वालों में ऐसे मुनाफिक हैं कि निफाग पर अड़े हुए हैं आप उनको नहीं जानते अल्लाव कह रहा हैं कि आप उनको नहीं जानते उंको हम जानते हैं हम उनको दोरी सजा देंगे फिर वो बड़े भारी अजाब की तरफ भागे जाएंगे अल्ला कह रहा चैसा आप जानते ही नहीं है आप क्षाबित करेंगे मुहमर्य रसुल वह एकसेप्ट करने को रेडी भी नहीं हुआ तो ये कपड़ा चोरी का पूरा आर्ग्यूमेंट कॉलैप्स हो जाता और इसी वज़े से वो एकसेप्ट करने को रेडी भी नहीं हुआ और इसी दोरान ये हुआ कि जैद पटेल सहाब ने कुरान की कई आयते दिखाई मुनाफिकों के तालुक से कि नबी सलेला वल्यूस सलम को इल्म था मुनाफिकों का अज़ाद पटेल सहाब ने साबित किया हुई अगर आप सतर बार भी उनके लिए माफि मांगो अल्ला माफ नहीं करेगा कौन लोग कौन लोग आयत नंबर 78 में आ रहे हम लोग हाँ आयत नंबर 78 में आ रहा है तो हम क्या देख रहे हैं अल्ला ताला उनकी सीक्रिट कंवर्सेशन प्राइवेट कंवर्सेशन सब कुछ ज लेकिन तो इसके लिए अनसर यहां पे मौगून है आयत नंबर 77 में आया है तो क्लेर ली दिया हुआ है हिपोक्रिशी के उनके सीनों में हिपोक्रिशी हूं की बात हो ञेत तो यहां पर हम यह देखता हैं कि बात वाजश्ब है आपको चहिया था वो भी मिल गया इन आयतों को देखने के बाद भी समीर ने कहा कि मैं ना मानू, मैं ना मानू, वो कैता है ना कि आप सोय हुए इंसान को तो जगा सकते हो, लेकिन जो इंसान सोने की एक्टिंग कर रहा हो उसको नहीं जगा सकते, लेकिन फिर समीर ने एक हदीश दिखाई जिससे वो ये सोच रहा था कि उसके क्लेम को सपोर्ट मिल रहा है लेकिन असल में वो हदीश उसको ही रिफ्यूट कर रही थी क्लिप इस आयद के शायद की जब तफिर आप पढ़ते हो दुर्रे मनसूर इसके अंदर क्या लिखा है आप कुछ पढ़िएगा यहां पर क्या लिखा हुआ है दलाइल में इबन अमर रिखालाओं से रिवायत किया कि जब अब्दुल्ला बिन अभी सलूल के वफात कुई तो इसका बेटा अब्दुल्ला रसूल अल्लाओं के पास आया और उनसे सवाल किया कि अपने कमीश अता अता फरमाएं ताके उसमें कफन दिया जाए आपने अता फरमा दी अपनी कमीश अता फरमा दी कफन के लिए एक मुनाफिक के लिए लगा कर रसूल जो है ना वो कफन के लिए अपनी कमीश दे रहे है फिर इसने सवाल किया आप इस पर नमाज भी पढ खड़े हुए तो उमर बिन खताब रजिल्लाव टाला नहूं खड़े हुए और आपको आपको आपका कपड़ा पकड़ कर अर्ज किया या रसूल लूह अप इस पर नमाज पढ़ रहे हैं हाला कि अल्ला टाला ने मुनापिकों पर नमाज पढ़ने से मना फरमाया है आपने मेरे रब ने मुझे अक्तियार देते हुए फरमाया आयत का जिक्र करते हुए उन्हें बताया और हम अनकरीब सतर बार से ज्यादा इस्तफार कर लोगा लोगा। अब समीर ने यहाँ दो दावे किये कि कुरान की ये आयत अमर रजियलावतला अन्हू के डर्की वज़े से नाजिल हुई थी और एक ये कि रसूल अल्लाव को मुनाफिकों का इल्म नहीं था और हम दोनों ही दावे इसी ही हदीश से रिफ्यूट करेंगे इंशालला अब इस हदीश को पढ़ना स्टार्ट करें इसमें साफ साफ लिखा है कि अमर रजियलावतला अन्हू ने रसूल अल्ला को रोका कि आप इन पर नमाज ना पढ़ें क्योंके ये एक मुनाफिक था और अल्ला ने मुनाफिकों पर नमाज पढ़ने से मना किया है तो क्लियरली उन लो कौन कौन है अल्ला ने मना किया है या अल्फाज मौजूद हैं उस हदीस में एक्तियार दिय क्या यानि चॉइस दी है और वह आयत ये रही चैप्टर 9 वर्स 80 इस आयत में कहा गया है कि ओ मुहम्मद उनके लिए forgiveness मांगो या ना मांगो और यहां और आया है आप forgiveness मांगे या ना मांगे यानि यहां पर और को notice करें और आया है यानि अल्ला ने choice दी है रसूल अल्ला को इस मामले में कि आप forgiveness मांगो या ना मांगो उनकी बक्षिस नहीं होगी तो clear as daylight उनको पता था मुनाफिकों के बारे में इसी वज़े से इस आयत का जिकर है कि आप forgiveness मांगो या ना मांगो या 70 बार forgiveness मांगो अल्ला मुनाफिकों को नहीं माफ करेगा तो इस حadث में जिस मुनाफिकों की मात हुई है इसमेह कोई शक्क नहीं है के वो शक्स मुनाफिकी था रसूललाद स्लिवावज इस वज़े से उस शक्स की नमास पढ़ाने को कहड़े हुए क्योंके इस आयत में अल्लाने रसूललाद को चोईष दि हुई गया नियू आयत उतार कर सुरह 9 आयत 84 में साफ साफ लिखा है कि मुनाफिकों के लिए नमाज मत पढ़ो ये नियू आयत नाजिल हुई थी और साफ साफ इसमें कह दिया गया कि मुनाफिकों के लिए नमाज मत पढ़ो और ना ही उनकी कबरों पर खड़े हो तो क्लियर ली उन उन लोगों को था, रसूल अल्ला को भी था, जबी तो नमास पढ़ना छोड़ा गया, भई अगर इल्मी ना होता कि कौन मुनाफिक है, कौन नहीं, तो किस पर नमास पढ़ना छोड़ा गया, तो obviously उनको इल्म था मुनाफिकों का, ये बात इसके ही evidence ने साबित करी, अच्छा एसा इस हदीस में कुछ भी नहीं लिखा हुआ, रसूल अल्ला उसको मुनाफिकी मान रहे थे, बलके वो मुनाफिक था, ये बात तो well accepted थी, कि वो मुनाफिकी था, रसूल अल्ला ये कह रहे थे, कि मैं इस पर नमास पढ़ाऊं या ना पढ़ाऊं, इसकी माफिकी नहीं हो रहे थे, बही अगर इसमें शक होता, कि वो मुनाफिक है या नहीं, तो वो सत्तर बार से कम ही कहते हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं सत्तर बार से जादा माँग लूँगा, तो यानि उन्होंने कुरान की आयत को ध्यान में रखते हुए ये सोचा, कि अल्ला ताला ने पर प्रेयर पढ़ाने से ही मना कर दिया नियू आयत उतार के, तो हिपोक्रिट तो वो था, जबी रसुल अल्ला ने सत्तर बार से जादा बार उसके लिए माफिय माँगने को कहा भी, कि तो कलियरली समीर तू ये साबित नहीं कर सकता, कि रसुल अल्ला अल्ला अल्हों को कलिप तब आयत नाजल हुई तो अगर डर होता तो शुरूई क्यों करी तो अगर डर था तो कैसे पढ़ाई तो ये बाद भी तेरी इसी आयस से रिफ्यूट हो जाती है कि अगर उनको डर होता तो स्टार्ट भी ना कर पाते नमाज पढ़ना हम क्या देख रहे हैं नमास पढ़ने के बाद आयत नाजिल हुई तो अगर डर था तो उन्होंने नमास कैसे पढ़ाई और ये भी मैं आपको बता दूँ ये हदीस सही हदीस है ये हदीस सही मुस्लिम के अंदर भी आई है सही मुस्लिम 2400 A and B तो इस हदीस को वीक थाभित ने कर सकता तो तो मैंने तुझे सही रेफरेंस भी दे द या अब तुए इस हदीस को जईव भी नहीं कह सकता तो क्लियरली उनको पता था हिपोकृट्स के बारे में और समीर मेरा तुझको चैलेंज है इस बात को साबित करके दिखा कि रसूर अल्ला को एक भी हिपोक्रिट के बारे में नहीं पता था तो मैं वीडियो बना कर तेरे से माफी मांगूंगा जबके मैंने तेरे ही एविडेंस से साबित किया कि उनको हिपोक्रिट के बारे में इल्म था और जैद पतेल साहब ने भी वही पर ही साबित किया था लेकिन मैं ना मानू, मैं ना मानू का कोई इलाज नी है किसी अंदे को भी दिख जाएगा कि हाँ तो यहां पर दोनों को पता है मना फिकीन के अडेंटिटी नोन है सामने है और फिर भी आप यह चीज को नहीं देख पा रहे हैं हाँ, हाँ, आई वज रूंग, हाँ, आई वज रूंग